सो फ्रेंड्स, ये मेरा मीवी का कॉलर क्लासिक है और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आपको इसको यूज़ करना है। और यहाँ पे हम एंड्रॉयड फ़ोन भी रखे हैं, आईफोन भी रखे हैं। ये जो Mivi Collar Classic है ये एक साथ दो डिवाइस से कनेक्ट हो सकता है। किस तरीके से आपको कनेक्ट करना है एंड्रॉयड से, आईफोन से। इसके अलावा आप इससे जो लास्ट डायल्ड कॉल है उसको Redial कर सकते हैं। इसके अलावा माइक्स के बीच में आप स्विच कर सकते हैं। जब दोनों डिवाइस से ये एक साथ कनेक्टेड रहेगा उस समय अगर दोनों डिवाइस पे एक साथ कॉल आ जाता है तो किस तरीके से आप एक डिवाइस के कॉल को होल्ड पे डाल के दूसरे डिवाइस के कॉल को पिक कर सकते हैं और दोनों के बीच में स्विच कर सकते हैं, वो सारा कुछ हम आपको एक्सप्लेन करेंगे। जितना भी इसका फंक्शंस है ना बटन्स के थ्रू, वो सारा कुछ हम आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। बट उससे पहले अगर आप इसका अनबॉक्सिंग वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो उसको जाके डेफिनेटली देखिए, because उस वीडियो के थ्रू हम एक Mivi Thunderbeats का गिव अवे कर रहे हैं। किस तरीके से आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, किस तरीके से आप इसको जीत सकते हैं, वो उसी वीडियो में आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। सो, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे बटन्स का। तो Mivi Collar Classic में आपको तीन बटन्स मिलता है, एक वॉल्यूम अप, एक वॉल्यूम डाउन और एक multi function button है, because इससे काफ़ी सारा फंक्शंस आप कर सकते हैं। और बीच में एक एलईडी इंडिकेटर है जो कि रेड एंड ब्लू कलर में ग्लो करता है। अब अगर आपको इसको ऑन करना है तो आपको multi function button को प्रेस एंड होल्ड करके रखना होगा फॉर वन सेकेंड और उसके बाद ब्लू कलर का लाइट जलेगा, एक वॉइस प्रॉम्प्ट आपको earphone में आ जाता है। और जब ये ब्लू और रेड कलर में कंटिन्यू ग्लो करे, इसका मतलब कि पेयरिंग मोड में चला गया है और पेयरिंग मोड का भी वॉइस प्रॉम्प्ट जो है आपको earphone में आ जाता है। पेयरिंग मोड में आ गया है। अब यहाँ पे अगर इसको आपको ऑफ करना है तो आपको इस multi function button को थ्री सेकेंड तक प्रेस एंड होल्ड करके रखना है और उसके बाद रेड कलर का लाइट जलेगा और ये पावर ऑफ हो जाता है। वापस से हम इसको ऑन कर लेते हैं। ऑन होने के बाद आप देख सकते हैं कि ये पेयरिंग मोड में चला गया है। अब हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से आपको इसको एंड्रॉयड फ़ोन से कनेक्ट करना है। जब ये पेयरिंग मोड में चला जाए उसके बाद आपको अपने एंड्रॉयड फ़ोन में Bluetooth को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे हम Bluetooth को ऑन कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे हम Bluetooth सेटिंग में चले जाते हैं। Bluetooth सेटिंग में यहाँ पे अवेलेबल devices ये स्कैन कर रहा है और यहाँ पे आपको Mivi Collar Classic देखने के लिए मिल जाएगा। इसके ऊपर आपको टैप करना है। यहाँ पे पेयरिंग लिखा हुआ आ रहा है और अब यहाँ पे आपको पेयर पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Mivi Collar Classic जो है वो कनेक्टेड हो गया है, बैटरी हंड्रेड परसेंट शो कर रहा है और यहाँ पे ओके कर देते हैं। ठीक है, अब जब एक बार ये कनेक्टेड हो जाता है Mivi Collar Classic तो कुछ कुछ देर में ये ब्लू कलर में ग्लो करता रहता है और I hope आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे स्क्रीन पे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं कि मेरे फ़ोन पे जो है वो म्यूज़िक प्ले हो रहा है और अगर म्यूज़िक प्ले हो रहा है आपको उसको पॉज करना है तो यहाँ पे जो आपको multi function button मिलता है इसको जस्ट आपको प्रेस करना होगा और म्यूज़िक जो है वो पॉज हो गया है। अगर म्यूज़िक पॉज कंडीशन में है, प्ले करना है, multi function button को सिंगल प्रेस करेंगे और म्यूज़िक जो है वो वापस से प्ले होने लगेगा। वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए आपको डेडिकेटेड बटन मिलता है जिसको आप प्रेस करके वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं। अगर आपको नेक्स्ट ट्रैक पे जाना है तो जो वॉल्यूम अप बटन है इसको आपको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है और आप नेक्स्ट ट्रैक पे चल जाएंगे, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम नेक्स्ट ट्रैक पे आ गए। अब आपको अगर प्रीवियस ट्रैक पे जाना है तो आप वॉल्यूम माइनस बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे और आप प्रीवियस ट्रैक पे चल जाएंगे जो ट्रैक पहले से प्ले हो रहा था। इसके अलावा एंड्रॉयड फ़ोन में आपको Google as a voice assistant मिलता है और अगर आप आईफोन के साथ यूज़ कर रहे हैं तो सीरी एज अ वॉइस असिस्टेंट आप यूज़ कर सकते हैं। अब अगर आपको वॉइस असिस्टेंट को इनेबल करना है तो multi function button जो है इसको आपको वन सेकेंड तक प्रेस एंड होल्ड करके रखना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर हम multi function button को प्रेस एंड होल्ड करके रखते हैं तो गूगल वॉइस असिस्टेंट जो है वो इनेबल हो जाता है। तो इस तरीके से आप अगर एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करें तो गूगल वॉइस असिस्टेंट, आईफोन में आप सीरी को जो है इनेबल कर सकते हैं multi function button को एक सेकंड तक प्रेस एंड होल्ड करके। सो, अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे फ़ोन पे एक इनकमिंग कॉल जो है वो आ रहा है। I hope आपको दिख पा रहा होगा। तो अब अगर आपको कॉल को आंसर करना है तो सिंपली आप multi function button को सिंगल प्रेस करेंगे और कॉल जो है वो आंसर हो जाएगा, कॉल जो है वो रिसीव हो जाता है। और इस तरीके से हम बैक टू कॉल कर देते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि कॉल जो है वो आंसर हो गया। अगर आपको कॉल को कट करना है तो सिंपली यहाँ पे जो आपको multi function button है, अगर आप कॉल पे हैं तो आप उसको एक बार प्रेस करेंगे और कॉल जो है वो कट हो जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वापस से एक कॉल आ रहा है। अब अगर आपको कॉल को इग्नोर करना है, रिजेक्ट करना है, तो उस कंडीशन में आपको यहाँ पे जो multi function button मिलता है इसको आपको एक सेकेंड तक प्रेस एंड होल्ड करके रखना होगा और कॉल जो है वो रिजेक्ट हो जाता है कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम एक कॉल जो है वो रिसीव किए हैं इस नेक बैंड की मदद से। अब यहाँ पे अगर हमको अपने इस नेक बैंड का जो माइक है इसको म्यूट करना है तो उस कंडीशन में ये जो multi function button है इसको डबल प्रेस करना होगा और डबल प्रेस करने के बाद आपका जो नेक बैंड का माइक है वो म्यूट हो जाता है। बट यहाँ पे आपको म्यूट का सिंबल जो है वो हाईलाइटेड नहीं दिख रहा होगा, because ये जो म्यूट का बटन है ये आपके फ़ोन के माइक के लिए है, ना कि नेक बैंड के माइक के लिए। नेक बैंड का माइक जो है फ़िलहाल म्यूट है। अब आपको अगर वापस से अनम्यूट करना है तो यहाँ पे आप डबल प्रेस करेंगे। डबल प्रेस अगर आप multi function button को करते हैं तो वापस से ये अनम्यूट हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन स्क्रीन पे कि फ़िलहाल जो है यहाँ पे आउटपुट जो है हमको Mivi Collar Classic में मिल रहा है। बट अगर आपको आउटपुट जो है आपको फ़ोन के ईयरपीस पे चाहिए तो यहाँ पे आपको multi function button को एक सेकंड तक प्रेस एंड होल्ड करके रखना होगा। अब यहाँ पे हम multi function button को एक सेकंड तक प्रेस एंड होल्ड करके रखते हैं और अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फ़ोन के ईयरपीस पे जो है वो स्विच कर गया है। अब यहाँ पे अगर हमको वापस से अपने कॉलर क्लासिक पे आउटपुट चाहिए तो यहाँ पे वापस से हम multi function button को एक सेकंड तक प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे और वापस से यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Mivi Collar Classic पे ये आउटपुट जो है वो स्विच कर गया है। इसके अलावा आप मीवी के इस कॉलर क्लासिक नेकबैंड से Redial कर सकते हैं लास्ट डायल्ड नंबर को। तो यहाँ पे अभी जो भी लास्ट डायल्ड नंबर होगा उसको हम Redial करेंगे। उसके लिए आपको multi function button को जो है डबल प्रेस करना होगा। तो यहाँ पे अभी अगर हम multi function button को डबल प्रेस करते हैं तो अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ ऑटोमेटिकली जो है लास्ट डायल्ड नंबर को ये Redial करने लगा है। सो फ्रेंड्स, अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो मेरा Mivi Collar Classic है ये मेरे एंड्रॉयड फ़ोन से कनेक्टेड है। अब हम यहाँ पे आपको दिखाएंगे कि आप एक समय पे कैसे इसको दो डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको दो डिवाइस से कनेक्ट करना है ना, तो आप जो पहले डिवाइस से कनेक्ट करके रखे हैं उसका Bluetooth को ऑफ कर दीजिए। जैसे यहाँ पे Bluetooth ऑफ करेंगे, आपका जो Mivi Collar Classic है, I hope आपको यहाँ पे दिख पा रहा होगा कि ये वापस से पेयरिंग मोड में चला गया है। ये ब्लू और रेड कलर में कंटिन्यूस ग्लो कर रहा है। अब यहाँ पे हम अपने आईफोन से इसको कनेक्ट करेंगे। तो ये मेरा आईफोन है। आईफोन में हम यहाँ पे Bluetooth सेटिंग जो है उसको ओपन कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे आईफोन में Bluetooth सेटिंग ओपन करते हैं, ठीक है। तो ये Mivi Collar Classic जो है यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है। इसके ऊपर हम टैप करते हैं और अब जो है ये Mivi Collar Classic जो है मेरे आईफोन से कनेक्टेड हो गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं Mivi Collar Classic connected. So अब ये जो है Mivi Collar Classic iPhone से कनेक्टेड है। अब आपको करना क्या है कि आपका जो पहला डिवाइस था जिससे आप पहले कनेक्ट करके रखे थे उसके Bluetooth को ऑन कर देना है। अब यहाँ पे Bluetooth ऑन करने के बाद हम वापस से Bluetooth पे लॉन्ग टैप करते हैं और Mivi Collar Classic connecting show कर रहा है। इसके ऊपर आप टैप कर दीजिएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वापस से जो है कनेक्टेड है। अब एक ही समय पे ये Mivi Collar Classic आपके एंड्रॉयड फ़ोन से भी कनेक्टेड है और यहाँ पे अगर हम आपको अपने आईफोन में लेके चलें तो यहाँ पे आप आईफोन में भी देख सकते हैं कि ये जो Mivi Collar Classic है ये मेरे आईफोन से भी कनेक्टेड है और एंड्रॉयड फ़ोन से भी कनेक्टेड है। तो एक समय में ये दोनों डिवाइसेस से कनेक्टेड हो जाता है इस तरीके से। अब हम आपको दिखाएंगे किस तरीके से अगर दोनों में एक समय पे कॉल आ जाता है तो किस तरीके से आप दोनों में कॉल्स को रिसीव कर सकते हैं, एक को होल्ड पे डाल के दूसरे को। फिलहाल यहाँ एंड्रॉयड फ़ोन पे कॉल आ रहा है और हम यहाँ से कॉल को रिसीव करते हैं। हर एक कंडीशन में आपको वॉइस प्रॉम्प्ट जो है ना आपके earphone में आता है। दोनों पे अगर कॉल आएगा तो भी आएगा, अलग-अलग कॉल आएगा तो भी आएगा, सब कुछ आएगा आपको वॉइस, मतलब earphone पे आपको वॉइस प्रॉम्प्ट जो है आ जाएगा। तो यहाँ पे हम कॉल जो है वो रिसीव कर लिए हैं और ये Mivi Collar Classic से ये कनेक्टेड है। अब same time पे यहाँ पे मेरा जो आईफोन है इस पे भी कॉल आ रहा है और यहाँ पे हम ऑलरेडी कॉल से कनेक्टेड हैं। तो अब यहाँ पे अगर आप फिर से सिंगल प्रेस करते हैं multi function button को तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आईफोन में कॉल जो है वो रिसीव हो चुका है और ये वाला जो कॉल है ना, पहले वाला कॉल, ये ऑटोमेटिकली होल्ड पे चला जाता है, ठीक है। अभी ये जो लेटेस्ट जो कॉल आएगा यही आप ऑनलाइन है और जो पहले वाला कॉल है ये होल्ड पे चला गया है। तो अब अगर आपको वापस से फर्स्ट कॉल पे जाना है और जो सेकंड कॉल है इसको होल्ड पे डालना है तो आपको multi function button को डबल प्रेस करना होगा। तो यहाँ पे हम इसको डबल प्रेस करते हैं डबल प्रेस करने के बाद ये जो आईफोन पे कॉल आया है अब ये होल्ड पे चला गया है और जो पहले वाला कॉल है ये ऑनलाइन हो गया है। तो इस तरीके से आप कॉल्स के बीच में स्विच कर सकते हैं, दोनों devices पे एक साथ जो है आप कॉल ले सकते हैं। अब लास्ट एक और फीचर हम आपको बताना चाहेंगे किस तरीके से आप Mivi Collar Classic को रीसेट कर सकते हैं, बिकॉज ये फंक्शन जो है आपको यूज़र मैनुअल में मेंशन नहीं मिलेगा। तो अब कुछ लोग बोलेंगे कि एक नेक बैंड को या एक earphone को रीसेट करने का क्या मतलब है। रीसेट करने से क्या होता है कि जो भी कनेक्टेड हिस्ट्री है, मतलब जो भी पास्ट कनेक्टेड फ़ोन्स रहेगा ना, वो कनेक्शन हिस्ट्री जो है वो क्लियर हो जाता है। इसके अलावा कभी-कभी ईयरफोन्स में होता है कि लेफ़्ट earphone में अच्छा साउंड आ रहा है और राइट earphone में थोड़ा कम साउंड आ रहा है, तो ऐसा कुछ इश्यूज आता है। या फिर एलईडी नोटिफिकेशन लाइट जो है वो प्रॉपरली ग्लो नहीं करता है, अलग-अलग फंक्शंस के लिए जो भी उसको ग्लो करना चाहिए वो नहीं कर रहा है वर्क, तो उस कंडीशन में factory reset करने से या रीसेट करने से थोड़ा सा इश्यूज़ जो है वो सॉल्व होने का चांसेस रहता है। तो अगर आपको Mivi Collar Classic को रीसेट करना है तो वॉल्यूम प्लस और वॉल्यूम माइनस बटन को आपको जो है एक साथ प्रेस करके रखना होगा और प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं कि रेड कलर में ये ग्लो करता है, रेड और ब्लू में, और उसके बाद ये ऑफ हो जाता है। अब ये जो है रीसेट हो गया है। अब वापस से आपको अपने दोनों devices के साथ इसको कनेक्ट करना पड़ेगा। इसके अलावा जो एलईडी इंडिकेटर है इसके बारे में भी हम आपको बता दें, पेयरिंग के समय पे ये रेड एंड ब्लू कलर में कंटिन्यूस ग्लो करता है और जब ये कनेक्टेड रहता है तो थोड़े थोड़े देर पे ये ब्लू कलर में ग्लो करता है। जब इसका बैटरी लो हो जाता है उस कंडीशन में ये थोड़े थोड़े देर पे रेड ग्लो करता रहता है। जब आप इसको चार्जिंग पे लगाएंगे तो ये रेड कलर में ग्लो करेगा, जब कंप्लीट चार्ज हो जाएगा तो ये कंटिन्यूस ब्लू, ब्लू कलर में ग्लो करेगा। आई होप गाइज आपको Mivi Collar Classic को यूज़ करने में अब इसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। फिर भी कोई प्रॉब्लम आता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम डेफिनेटली कोशिश करेंगे रिप्लाई करने का। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, यार बिल्कुल फ्री है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल एक लिमिट में कीजिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद।